इस तरह की किचन ट्रिक आपने ना ही देखी है और ना ही सुनी होगी। तो इस वीडियो में अब मैं आप लोग को ऐसी ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ जो आप लोग का समय तो बचाएगी ही और हमारा हर काम बहुत ही आसानी से हो जाएगा। Hello everyone, welcome back to my channel Gangotri handmade. आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। हम सभी के घरों में चने की भाजी बनाई जाती है। मैं आज आप लोग को ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आपके चने की जो भाजी है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बन जाएगी। एक बार चने की भाजी में इस चीज़ को डाल करके देखिए, आपकी चने की भाजी हमेशा बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनने वाली है। तो चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ किस तरीके की चने की भाजी बनाती हूँ और उसमें मैं क्या मिलाती हूँ जिससे कि चने की भाजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो हम इस तरीके से दो टमाटर ले लेंगे, ये आधा किलो भाजी है, उसमें दो चार हरी मिर्च और कुछ लहसुन डाल देंगे और थोड़ी सी अदरक डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें नमक डाल सकते हैं, इसमें पानी डालिए और इसे बॉईल करने के लिए रख दीजिए। पाँच छः सीटी के बाद गैस को आप लोग को ऑफ़ कर देना है और उसके बाद ग्राइंडर में इसे ग्राइंड कर लेना है। उसके बाद मैं आप लोग को बताती हूँ कि आप लोग इसमें क्या चीज़ मिलाएंगे जिससे आपकी चने की भाजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। चने की भाजी को कुकर से निकालने के बाद हमें इसे पीस लेना है इस तरीके से। चने की भाजी को जब हम बॉईल करते हैं उसमें से भी कुछ पानी निकलता है, उस पानी का यूज़ हमें इसमें करना है। आप लोग जिस तरीके से तड़का लगाते हैं उस तरीके से आप लोग तड़का लगा सकते हैं। मैं इसमें नमक डाल दूंगी और दो लहसुन की कलियां डाल दूंगी। भाजी को हमें कढ़ाई में डाल देना है। उसके बाद मैं आप लोग को ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ जिससे आपकी भाजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो ये वो चीज़ है जिसे डालने के बाद आपकी भाजी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाएगी। तो इसमें मैंने मिलाया है हरी मिर्च, हरी धनिया, अदरक और लहसुन। इसे हमें कूट लेना है। उसके बाद इसे हमें मिक्स कर लेना है और इसे अच्छे से पका लेना है। उसके बाद आप लोग की भाजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इस ट्रिक को आप लोग ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप लोग को ये ट्रिक कैसी लगी। हम सभी के घरों में लाइटर यूज़ किया जाता है। ख़राब लाइटर को फेंकने से पहले आप लोग ये ट्रिक ज़रूर अपनाइए। हम सभी रोटियां बनाते हैं। रोटियां बनाने के बाद हम गैस को बंद कर देते हैं, तब हमारा जो तवा रहता है वो गर्म रहता है। उसमें हम अगर लाइटर को कुछ देर के लिए इस तरीके से रख दें और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि हमारा जो लाइटर है वो चालू हो जाएगा। आप लोग ये दूसरी ट्रिक भी अपना सकते हैं। लाइटर को कुछ घंटों के लिए या फिर एक दिन के लिए धूप में रहने दीजिए, उसके बाद आप लोग लाइटर को यूज़ कर सकते हैं। खीर बनाने में हम सबको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो मैं आप लोग के लिए ऐसी ट्रिक लेके आई हूँ जो आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है और आप लोग की खीर बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाएगी। इस खीर को बनाने के लिए आप लोग को ज़्यादा समय नहीं लगेगा और आपका समय भी बचेगा। तो मैं आप लोग को ये ईजी तरीका बताती हूँ। हमें पहले चावल को इस तरीके से बॉईल कर लेना है पानी में और उसके बाद उस चावल को ठंडा करना है।
हमें चावल को पहले पका लेना है और उस चावल को हमें किसी भी बर्तन में रख करके उसे ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद इस चावल को हमें ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है। इस पके हुए चावल को हमें दरदरा पीसना है, पूरा चिकना नहीं पीसना है, नहीं तो हमारी खीर अच्छी नहीं बनेगी। तो मैंने दूध पहले से ही दूसरे बर्तन में बॉईल करके रखा है और उसके बाद हम इसे इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें आप लोग शक्कर और ड्राई फ्रूट्स जो भी हैं आप लोग के पास, वो सारी चीज़ें इसमें डाल सकते हैं जो आप लोग अपनी खीर में डालते हैं। और उसके बाद इसे थोड़ा सा पका लीजिए। तो आप लोग की खीर जल्दी से बन करके तैयार हो जाएगी और आप लोग की खीर बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनेगी। अगर आप ये वाली ट्रिक अपनाते हैं तो आपकी खीर बहुत गाढ़ी बनेगी और इसमें जो टेस्ट है वो भी आप लोग का वैसे ही रहने वाला है। इससे आप लोग का समय भी बचेगा और आपकी गैस भी बचेगी। तो ये ट्रिक आप लोग को कैसी लगी ज़रूर बताइए और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स फैमिली को भी इसे ज़रूर शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। हम सभी के घरों में चाय छानने वाली छन्नी तो ज़रूर होती है और जब वो ख़राब हो जाती है तो उसे हम फेंक देते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप चाय छन्नी को कभी फेंकेंगे नहीं, उसका यूज़ ज़रूर करेंगे। हम सभी के घरों में पकौड़े बनाए जाते हैं, पूरियाँ तली जाती हैं और भी चीज़ें हैं जो हम तेल से बनाते हैं। तेल में तलने के बाद तेल देखिए इस तरीके का हो जाता है जिसे हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इस तेल को छानने के लिए या तो हम छन्नी का यूज़ कर सकते हैं या टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके के तेल को हम छानने के लिए हमारी जो पुरानी छन्नी है इस तरीके की, इसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब पुरानी छन्नी को फेंकने से पहले ये ट्रिक ज़रूर ट्राई करिए। तो तेल को दोबारा से साफ़ करने के लिए हम इस छन्नी का यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए हमारा तेल कितना साफ़ हो चुका है। तो इस तरीके से तेल को साफ़ करने के लिए हम इस छन्नी का यूज़ कर सकते हैं। तो ये सभी ट्रिक आप लोग को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए।